Hello my dear students, welcome to my channel English with Manish Nema. आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको रुक जाना नहीं, योजना के तहर जो आदामी परिक्षा होने जा रही है, उसमें 10th class के पोयम की जो important question है, वो हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं, बहुत आसानी से, सराल सब्दों में आप इन पोयम के answers याद कर लेंगे तो आपको पोयम से, आपको पोयम से कुल 10 नंबर मिलते हैं, पोयम पढ़ने से किवल आपको 10 नंबर मिलते हैं, 3 नंबर का extract आता है, 2-2 नंबर के आपको 2 प्रस्ट में आते हैं, और 1-3 नंबर का central idea भी आता है, यदि इन 10 में से, यदि हमने मेलत कर चार या पांच या शे नंबर भी हासिल कर लिए, तो हमारे सफलता में ये बहुत ओपियोगी होंगे, आपको 75 नंबर का English का paper आना है, 75 का और आपको 25 marks बस पास होने के लिए, इसलिए हमें हर जगे से marks को चुराना है और लेना है, लेना है, चुराना नहीं है, शरी, चलिए, तो सबसे पहले हम ब दो नंबर निश्च ग्रूप से मिलेंगे, क्योंकि जो एक्स्ट्रेक्ट आएगा, तो उस एक्स्ट्रेक्ट में याने जो लाइने आएंगी कवीताओं की, उसमें दो क्वेस्टन जरू पूछे जाते हैं, कि बता ये पोयम का नाम क्या है, और उस पोयम को लिखने वाले क्या है, तो आप ये स्क्रीन सॉट ले लिजिए, इसे कागज में लिख कर दिवाल पर चिपका लिजिए, और रोज आपको इन पोयम के नाम और कभी के नाम याद करने हैं, ताकि आप सहजता से इन्हें परिक्षा में लिख पाएं, और दो नंबर आप शेक्रूर कर पाए तो मैं आपको जल्ली से बता दू, आपको 9 कभीता हैं पढ़ने के लिए दी हैं, एपी वोट ने, और पहली कभीता का नाम है, डस्ट आपिस नो, जिसे रोवर्ट फ्रॉस्ट ने लिखा है, पड़ी चोटी कभीता है, फायर एंड आइज, रोवर्ट फ्रॉस्ट ने Robert Frost और Fire in Ice, Robert Frost ने लिखिये, A Tiger in the Jew, next जो पोयम है, वो Leslie Norris ने लिखिये, How to Tell Wild Animals, ये Corlin Wells ने लिखिये, The Ball पोयम, John Veryman ने लिखिये, और बाकी जो आपकी तीन कवीता है, और है, वो ये रही, जिसमें Amanda जो है, वो Robin Klein ने लिखिये, और The Trees जो है, Address ने लिखिये, और Frog जो कवीता है, वो Carl, Send, Work ने लिखिये, और Antim कवीता आपकी है, For N.A. Gregory, तो N.A. Gregory जो है, वो W.B.S. ने लिखिये, तो आप इन कवीताओं के नाम याद कर लीजे, इन्हें स्क्रीन सॉट लेकर के, आप तागज में लिखिये, लिख कर के ही, सीखिये, ल इसने की बात, जो रुख जाना नहीं की द्रस्ती से, आपको important है, पहली कवीता है, Dust of Snow, इसे Robert Frost ने लिखा है, इसका पहला question जो है, What is a Dust of Snow, sample paper, 2020 में ये दिया गया है, बहुत important question है, इतना सा answer आपको लिखना है, पूछा गया है, कि What is a Dust of Snow, Dust of Snow क्या है, तो Dust of Snow is a fine particles of snow, Dust of Snow जो है, वो छोटे-छोटे कड़ है, काए कि, इसनो की, इसनो यहने वर्फ, इतना सा answer है, आपको तो रटना है, Dust of Snow is a fine particles of snow, लिखकर जरूर, पूरे के पूरे दो नंबर मिलेंगे, अगर आप इतना सा answer लिख देते हैं, कि Dust of Snow क्या है, Dust of Snow, a fine particles of snow कहलाते हैं, तो आपको इतना याद करना है, जो मैंने blue color से कर दिया है, इतो आपको question में ही मिली जाएगा सब कुछ, What change the mood of the poet, कौन सी चीज, poet का mood change करती है, तो क्या है, poet का poem का नाम ही, Dust of Snow, तो the dust of snow, और यहां से उठा करके, change the mood of the poet, पिर जहों काते हूं लिख देना, full stop भी लगा देना, यहां नहीं लगा है, चलिए, what is a hemlock tree, hemlock tree क्या है, hemlock tree is a poisonous tree, hemlock tree जो है, वो एक जहरीला पेड है, what does hemlock tree represent, और hemlock tree क्या represent करता है, यह 2014 में पूछा गया है, प्रस्न है, अभी खाल की ही, आपने जो अपरिक्षा दी थी, hemlock tree represents, यह तो आपका काहिसे आ गया, यह पूरा question से आ गया, क्या लिखना है, किल्प के वल आपको, एक spelling लिख देना है, sorrow, s-o-r-r-o-w, sorrow मतला, दुख को प्रदर्शित करता है, आपकी दूसरी कविता है, fire and eyes, जिसे रावर्ट फ्रस्न ने लिखा है, what do fire and eyes stand for, यह बहुत ही important question है, fire stands for desire, desire यह एक्षा, fire जो है, desire यह एक्षाओं को बताता है, and eyes stand for heated, और जो eyes है, वो heated यहने नफरत को बताती है, what do you, what do you mean by Paris, what do you mean by Paris, Paris means to die, Paris का रत होता है, मर जाना, ठीक है, इतना ही आपको याद करना, जो मैं आपको बता रहा हूँ, फिर central idea भी आपको तीन नंबर का आएगा, fire and eyes का संभावित है, तो आप जब भी कोई central idea लिखें, किसी भी कवीता का, तो यह line जरूर लिखें, this is a very beautiful and melodious poem, इतना तो जरूर लिखेंगे, हर central idea के लिए common line है, यह एक सुंदर और कायन पर यह कवीता है, The poem fire and eyes by Robert Frost is about the hypothetical end of the world with speaker asserting that it will be destroyed either by fire or by ice, इतना सा central idea आप लिखेंगे, तो आपको तीन नंबर प्राप्त हो जाएंगे, ठीक, आपको तीन नंबर का central idea भी आएगा, चलिए, आगे चलते है, a tiger in the Jew, यह Leslie Norris ने लिखा है, Where was the tiger kept in the Jew, बहुत important person है, the tiger was kept in the cage, the tiger was kept in the cage, तो आप देखी, यहाँ पर the tiger was kept in the cage, यह तो सब आपको question है मिल जाएगा, इंदा, इंदा भी मिल जाएगा, जू की जगए आपको कहा लिखते है, यह यहाँ आपको वेतारों को ठीक रात में. नेक्स्ट आपन देखें तो इसका भी सेंटला आइडिया है इसको भी आप स्कीन सूर टेली जी लिख लीजेगा इसको भी आप स्कीन सुपरी जी लिख लीजेगा यह अच्छी सुंदर और कारण परीक अभीता थीम आप टाइगर इंदजू is that wild animals should not be imprisoned यहने wild animals को जो है जंगली जानवरों को है वो हमें कैद में नहीं रखना चाहिए they should be allowed to stay in their natural habitat freely being their natural free self तो उनको हमें रखना चाहिए उनको जहां उनका प्राक्तिक आवास है उनमें ही freely रूप से उनको रखना चाहिए इसे आप पढ़ लीजेगा पोएम दबॉल आपकी नेक्स पोएम है जॉन वेरी मैं ने लिखा है what has happened to the boy तो क्या हुआ था boy को he had lost his ball तो उसकी गेंद गुम गई थी इसलिए यह उसके साथ हुआ था where did the ball go the ball fell into the water the ball fell into the water इतना सांसर लिखना है तो नमबर आपको मिल जाएंगे who loses his ball किसने अपनी गेंद को खो दिया तो देखो who की जगा क्या लिख देना सिर्फ the boy the boy लिखो who की जगा और आपका अंसर तैयार हो जाता है ठीके चलिए यह loses का spelling गलत हो गया sorry इसको आप ठीक कर लीजेगा question में लिखा आएगा चमा चाहते है what was the reaction of the boy he was very sad boy again गुमने के बाद कैसा हो गया बड़ा दुखी हो गया मैंने इसमें वही सरल प्रस्ट इसमें सामिल किये हैं जो आपको जल्दी याद हो जाएंगे और आपको परिक्षाओं में उप्योगी होंगी और या 10 साल की लड़की है what could Amanda do if she were a mermaid sample paper 2023 में बहुत important question है याद रखिएगा जो 2030 sample paper में है वो आपको अच्छे से याद करना है इसको तो याद कर ही लिजेगा what could Amanda do if she were a mermaid sea would drift slowly on sea तो क्या करेगी यदि Amanda mermaid होगी ठीक है तो mermaid होगी यदि Amanda तो sea would drift slowly on the sea तो वो क्या करेगी सागर या समंदर की लहरों पर क्या करेगी ड्रिफ्ट करेगी slowly slowly यदि वो mermaid होगी तो question no.3 है is Amanda an orphan why does she so see say so Amanda क्या orphan है अनाथ है 2022 में पूछा गया प्रशन है और पूछा गया है ऐसा वो क्यों कहती है no Amanda is not an orphan तो आपका पहले प्रशन का उत्तर तो no से बन जाएगा कोमा लगा के no Amanda is not an orphan she says so because she wants to be alone वो यसा इसले कहती है क्योंकि वो अकेला रहना चाहती है she wants to roam around in the street अकेले घूमना चाहती street गलियों में and pattern dust with her wear food और छाप बनाना चाहती है अपनी पेरों की जो dust है उस पर खेलना चाहती है और जागर के उस पर छाप बनाना चाहती है अपनी पेरों की dust पर तो यह भी screenshot जरूर ले ले लिए लिख लीजेगा एक register में और सारे प्रस्णों को लिख करके देखियेगा Amanda बहुत important है इस रुख जाना नहीं के संभावित paper संभावित जो आपका paper आने वाला है उसमें यह संभावित प्रस्णों के answers में है अगली कवीत अनिमल वॉल्ट बेढने लिखी है Whom does the poet wish to live with तो the poet wish to live with animals तो किस के साथ रहना चाहता है कभी कभी रहना चाहता है animals के साथ Who kneels to another कौन घुटने टेकना चाहता है दूसरों के सामने तो man kneels to another यानि इनसान जो है वो आदमी जो है वो घुटने टेक देता है दूसरों के सामने चली, अगली कभीता, the trees, where are the trees, the trees are in the poet's house, कहा पर है trees, trees है poet के घर में, trees कभीता को लिखा है, Edwin Rich ने, जरूर याद कर लें poet के नाम, और poem के नाम, where are the trees moving out, तो कहा जा रहे हैं, फिर यह हम जे पुछा गया, the trees are moving out to the forest, कहा बढ रहे हैं वो, forest ने जंगल की तरफ बढ रहे हैं, ट्रीस कहां बढ़ रहे हैं, जंगल की ओर बढ़ रहे हैं, अगली कभीता आप देखेंगे, Fog है, कार्व सेंडबर्ग ने लिखा है, How does the fog come, 2024 में आया था ये प्रस्ट, The fog comes on the little cat feet, Fog आता है, ठीक बिल्ली के पैरों पर, What does Sandberg think the fog is like, Sandberg, Fog को किस तरह बताते हैं, The fog is like little cat, और वो कहते हैं कि जो fog है, वो little cat की तरह है, इस तरह से हमें इतनी कभीता याद करनी है, Fog पर कभीता, इसके बाद एक कभीता और है, लेकिन वो इतना important नहीं है, तो आप इन कभीताओं के जो मैंने बताए हैं, ये 20 प्रस्न है, 20 questions है, आप याद कर लीजेगा, और अगले वीडियो में संभावित कोशस करूँगा, कि आपको जो दो दो नंबर के 6 प्रस्ना आने हैं, प्रोज से, उनका वीडियो जल्दी लाऊंगा, और कि वर 20 प्रस्न है, जो question है, मैं आपको दूँगा, उनको पढ़ियेगा, बहुत सार अलांसर्स है, अगर कोई आपको परिशानी होती है, तो मुझे WhatsApp करिएगा, मुझे आप बात भी कर सकते हैं, इसके कोई fees charges नहीं है, ये initial के मेरी classes, Thank you.